हेलो वेल्कम बेक टू माई चैनल प्रेंड्स आज हम आपके लाएं हैं मेकडी स्टाइल कॉर्ण बर्गर तो यह हमने पानी बॉइल करिया है और इसमें यह कॉर्ण डाल देंगे तो लगबक यह से तीन से चार मिटे से बॉइल ने देना है और यह हमने यह आलू को भी उबाल के रख लिया है तो प्रेंड्स हमारे कॉर्ण भी बॉइल हो चुके हैं अब इसे ड्रेंड कर लेना है किसे चन्नी में डाल के इसे ड्रेंड कर लें सारा पानी इसका निकल जाना चाहिए और यह हमने आलू को भी ग्रेट कर लिया है या तो इसे हाथों से अच्छी से मसल दे है यह हमने यह ब्रेट क्रम्स रखा हुआ है यह पॉंटो रखा हुआ है तो फ्रेंट चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमने यह आलू में थोड़ी सी चीज डाल देनी है और साथ में हमने नमग मीड़ और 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 जो मिलता है और डाल देंगे चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे इसमें धनिया जीरा पाउडर डाल दिया है और साथ में हमने इसमें कॉर्ण डाल देना है पाउन हमारे एकदम सुख चुके हैं अब इससे अच्छे से से मिक्स कर लेना है हलकी हाथों से से मिक्स कर लें तो यह मारा आटे की जैसा यह बन चुका है चलिए फ्रेंड्स बिनाना स्टाट करते हैं थोड़ा से इसमें हाथों में लेकर और इसमें थोड़ा से इसमें बीच में खटा तरेंगे अगर आपके पास में मौजरेला चीज है तो वह डाल दे ने तो आप ऐसे भी बना सकते हैं इसे आप कोई भी शेप देदें बट मैट्री में यही स्टाइल रहता है अब इससे ब्रेंड क्रम्स में डाल दे और यह हमने जो रखा हुआ है तो चलिए फ्रेंड सब को इसे फ्राइब करते हैं तेर को अच्छे से गरम करना है और इसे तेज आंज पर ही इसे फ्राइब करना है इसे प्रेंड्स यह बेहत क्रिस्टी बनती है आप जरू ट्राइब कीजिए इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होन तक इसा फ्राइब कर लें प्रेंड्स इसे आप चाय के साथ भी खा सकते हो तो आप इसे बर्गर बनाकर इसे आप पर्चों के टिफिन में भी दे सकते हो तो चलिए हम बर्गर बनाना स्टाट करते हैं सबसे पहले हमने यह मेरुज डाली है और इसमें हमने यह प्यास रख देना है यह आपको जो भी सबजी पसंदे पत्तव हो भी है जो भी आप रखना जाए और इसको इपर टिक्की रखें अब इसे इस पर चीज स्लाइज डाले और इसे बंद करते हैं तो फ्रेंड्स यह बच्चे को बेर पसंद आएगे आप जबर एक बड़ ट्राइक किजिए तो देखिए इसमें चीज का कितना अच्छा फ्लेवर आ रहा है इसमें तो फ्रेंड्स थैंक्स पौर वाचिंग वीडियो अच्छा लगे तो भी लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेंड्स बेल आइगों प्रेंड्स करना न भूलें तो फ्रेंड्स ने टैंप भी मिलते हैं किसी नही रेसिपी के साथ टैंक यू